नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास सिंह और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और फ्रेश वीडियो में, एक और धमाकेदार वीडियो में। आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं EU के लेटेस्ट वर्जन के बारे में 12.5.2 poco X3 Pro के लिए। जी हाँ दोस्तों, इसकी जो परफॉर्मेंस है भाई क्या ही बताऊँ, पूरा वीडियो देखना काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है इस वीडियो के अंदर। दोस्तों बहुत सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बात करी है और यार मैं सच बता रहा हूँ भाई, गेमिंग के लिए बेस्ट रोम है। क्यों मैं ये बात बोल रहा हूँ, आगे पूरे वीडियो के अंदर हम इसको एक्सप्लेन भी करने वाले हैं। यार पोको एक्स थ्री वाले लोग यार सब्सक्राइब नहीं कर रहे यार, ये मत करो भाई, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और मुझे मैक्सिमम रेट चाहिए सब्सक्राइब का, जो बंदा भी आएगा उसने सब्सक्राइब जरूर से करना चाहिए चैनल को। तो चलते हैं यहाँ पर फटाफट से वीडियो की तरफ और सबसे पहले यहाँ पर स्मूथनेस की बात कर लेते हैं, जैसे कि हम हर वीडियो के अंदर करते हैं। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको इस तरीके से चीज़ें देखने को मिल जाती है। ये वाला आप गूगल का भी लगा सकते हैं। इसके अंदर भाई साहब एक तो सबसे बड़ी बात है, इसके अंदर miui का लॉन्चर देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, miui का लॉन्चर देखने को मिलता है, जो भाई अलग ही लेवल का मज़ा देता है भाई, कसम से यार मुझे सच बता रहा हूँ। यहाँ पर पोको लॉन्चर बिल्कुल ही गंदा लगता है, बहुत ही बेकार है। और यहाँ पर जो एनिमेशंस देखने को मिलते हैं वो भी काफ़ी तगड़े लगते हैं। यहाँ पर आप चाहे डायलर खोल लीजिए, चाहे कुछ भी खोल लीजिए, और डायलर भी यहाँ पर जो आपको miui वाला देखने को मिलता है, तो ये तो सोने पे सुहागा हो गया। तो अगर आपको भाई साहब यूज़ करना है, कॉल रिकॉर्डर यूज़ करना है बिना बताए किसी को, तो मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जो कि आप अभी डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पर ग्लोबल रोम पे ही रहना चाहते हैं। उसी के अलावा स्मूथनेस की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 100% स्मूथनेस देखने को, देखने को मिलने वाली है। सारे लेटेस्ट फीचर आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं इस रोम के साथ में। सेटिंग की तरफ चलते हैं, यहाँ पर थोड़ी सी सेटिंग की बात करते हैं और उसके बाद इसकी परफॉर्मेंस की भी मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ। तो चलते हैं यहाँ पर, आप लोग देख सकते हो 12.5.2 है यहाँ पर, जो बिल्कुल लेटेस्ट है यहाँ पर, जो वर्जन अभी ग्लोबली निकल के आ रहा था। उसी के बाद स्पेक्स की बात कर लेते हैं, यहाँ पर सिक्योरिटी पैचेस की बात कर लेते हो तो फिफ्थ मंथ के यानी एक महीने पहले के सिक्योरिटी पैचेस हैं। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर चलता है उतना, लेकिन भाई साहब स्नैपड्रैगन 860 की परफॉर्मेंस को ये यहाँ पर कहीं ना कहीं जो है जस्टिस दिला रहा है, <laughs> ये कह सकते हैं। उसी के बाद बात करते हैं सेटिंग की और कुछ चीज़ों की बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन वाली बिल्कुल लेटेस्ट चीज़ें देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको सुपर वॉलपेपर का भी सपोर्ट यहाँ पर बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाता है। साथ ही में यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो सारे आपको यहाँ पर मतलब रिंगिंग की भी बात करें तो यहाँ पर आपको पोको वाले भी देखने को मिल जाती है और miui वाले दोनों ही देखने को मिल जाती है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। चलो यहाँ पर ये चीज़ें भी इन्होंने डाल दी। तो पोको ये नहीं है कि बिल्कुल पोको की चीज़ें उड़ा दिया, पोको को भी ध्यान में रखा गया भाई, पोको डिवाइस है, ठीक है। लॉक स्क्रीन में आपको ऐसा कुछ खास नहीं मिलेगा, वही सारी चीज़ें यहाँ पर भी देखने को मिल रही है। और कुछ यहाँ पर मतलब जो भी लेटेस्ट फीचर थे वो यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं, लाइक वो जो चार्जिंग वाला एक फीचर है उसको भी इंक्लूड किया गया है। तो आपको अलग अलग तरीके की यहाँ पर तीन जो देखने को मिलती है चार्जिंग स्टाइल, वो भी यहाँ पर इंक्लूडेड है। होम स्क्रीन की बात करते हैं तो बिल्कुल लेटेस्ट लॉन्चर यहाँ पर देखने को मिलता है यार, काफ़ी अच्छी बात है। स्मूथनेस तो आपके सामने ही है, उसको तो मैं क्या ही बताऊँ। और सेटिंग में जो एक लैग देखने को मिलता था उसको भी कम्प्लीटली फिक्स किया गया है दोस्तों।
चलिए यहाँ पर बात करते हैं स्पेशल फीचर्स की। तो स्पेशल फीचर के अंदर आपको game turbo, video tool box और बाकी सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। जहाँ पर हमने जो पूरी टेस्टिंग है यहाँ पर जो भी यहाँ पर मेन ऐप्स है गिग बेंच वगैरह और अन टू टू वगैरह, इन सबको जो हमने टेस्ट किया है गेमिंग मोड के अंदर। वहीं आपको बाकी सारी चीज़ भी देखने को मिलती है, लाइक सेकंड स्पेस हो गया, यहाँ पर MIUI लैब हो गया और पता नहीं क्या क्या। लेकिन दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर और नोटिस करनी होगी आपको, ये आप ऐसे इंस्टॉल नहीं कर सकते, आपको जो अपना बूट लोडर अनलॉक करना पड़ेगा और साथ ही में कोई ना कोई यहाँ पर कस्टम रिकवरी भी इंस्टॉल करनी पड़ेगी। तो उस चीज़ का यहाँ पर जो है बिल्कुल से ध्यान रखना। और दोनों की वीडियो हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है। तो यहाँ पर ये कुछ रिजल्ट था, यहाँ पर जो भी सेटिंग के अंदर अभी हमने देखी चीज़ें वो सारी इस तरीके से देखने को मिलती है। यहाँ पर जो गैलरी है बिल्कुल वो सेम देखने को मिलती है, ऐसा कुछ अलग नहीं। यहाँ पर फाइल मैनेजर भी बिल्कुल सेम सा देखने को हमको मिल जाता है। बट मैंने यहाँ पर एक चीज़ और की दोस्तों, एक चीज़ और ट्राई की। आप यहाँ पर देख रहे होंगे बहुत सारे ऐप्स गायब हैं, लाइक कैलकुलेटर, कैलेंडर वगैरह, बहुत सारी चीज़ें गायब है, कहाँ चली गई। मैंने सबको डिसेबल करके ट्राई किया तो मैंने यहाँ पर देखा कि यहाँ पर बहुत ही कम ऐप बचते हैं बचते हैं। अगर हम यू की बात करते हैं बेसिकली बहुत कम ऐप बचते हैं यार। ऑन एंड्रॉयड ऑटो भी शायद ये तो अपने आप इंस्टॉल हो गया बाद में, तो ये आप देख सकते हो। तो भाई बहुत कम ऐप बचते हैं यार सच्ची में। यहाँ पर गिग बेंच अपनी तरफ से देखो, यहाँ पर ये अपनी तरफ से इंस्टॉल किया मैंने, ये अपनी तरफ से है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप लोग देख सकते हो ये ती, चार तीनों तो आप कह सकते हो कि इन्हीं के ऐप है चारों। गिग बेंच अपनी तरफ से, मैजिस्क अपनी तरफ से, तो यहाँ पर बहुत सारे ऐप अपनी तरफ से इंस्टॉल किए हुए हैं मैंने, और उसके बावजूद भी बस इतने से ही ऐप है, लाइक देख सकते हो। तो इसकी वजह से भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हमको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, हमारा सीपीयू थ्रॉटल टेस्ट कैसा रहा और सीपीयू थ्रॉटल की इससे पहले बात करूँ, मैंने ऑलरेडी इसका गेमिंग का जो है स्ट्रीम कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, मैंने कल रात को इसका गेमिंग स्ट्रीम कर दिया था और जो भी स्ट्रीम पे आए थे उन लोगों को पता था कि इसका वीडियो आज आने वाला है, तो जाके चेकआउट कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको स्ट्रीम देखने को मिल जाएगा। पूरा गेमिंग बैटल ग्राउंड इंडिया हमने खेला है तो उसका पूरा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। वहाँ पर एफपीएस काउंटर वगैरह भी मैंने यूज़ किया हुआ था। तो यहाँ पर चलते हैं अपने सीपीयू थ्रॉटल की तरफ। तो यहाँ पर हमने गैलरी के अंदर रखे हुआ है इसका स्क्रीनशॉट, और भाई साहब देखो परफॉर्मेंस, क्या ही परफॉर्मेंस दिया है भाई, कतई जहर। सिर्फ और सिर्फ छः परसेंट का जो यहाँ पर थ्रॉटल हुआ सीपीयू पूरे पंद्रह मिनट के टेस्ट में। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हो, जो कि हमने कल गेमिंग के में देख लिया था कि हाँ भाई इस तरीके की परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलेगी। इथीरियस कर्नल तो इसके सामने कुछ भी नहीं है गाइस अगर बात करें तो। यहाँ पर डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया, जहाँ पर हमारा सीपीयू का टेम्परेचर भी 82 सेल्सियस तक चला गया था और उससे ऊपर नहीं जा रहा था गाइस, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस तरीके की परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी। और EU यहाँ पर बेस्ट है अगर गेमिंग वगैरह करना है आपको। मैं स्टॉक से भी बेस्ट कहूँगा। अभी जो इसके जो लेटेस्ट ग्लोबल वाली आई थी उसको भी मैंने टेस्ट किया था, बट उससे भी ज़्यादा अच्छी मुझे यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर बात करते हैं भाई नोट ट्वेंटी अल्ट्रा को भी यहाँ पर इसने बीट किया हुआ है। लाइक मैं आपको स्कोर यहाँ पर दिखाना चाहूँगा इसके, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो 780 सिंगल कोर के अंदर और मल्टी कोर के अंदर यहाँ सब यहाँ पर जो है 2700 के आसपास का स्कोर देखने को मिलता है। वहीं आपको दिखा दूँ मल्टी कोर के अंदर भाई साहब जो है छब्बीस सौ अट्ठाईस जो है यहाँ पर गैलेक्सी नोट ट्वेंटी अल्ट्रा का स्कोर आता है और उसको भी यहाँ पर कम्प्लीटली बीट किया हुआ है इसने। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात हो जाती है दोस्तों। उसी के बाद यहाँ पर सिंगल कोर की बात करते हैं तो सिंगल कोर के अंदर भी जो है काफ़ी अच्छे से बीट करते हुए ये निकल जाता है नोट ट्वेंटी अल्ट्रा को। यहाँ पर हल्का सा पीछे रह गया I guess ना, सेवेंटी सेवन एटी एट में ये करता है और सेवन एटी इसका है। तो स्कोर तो खैर ज़्यादा इतना मैटर नहीं करते, लेकिन भाई साहब बहुत ही ज़्यादा कमाल की परफॉर्मेंस आपको बेशक से यहाँ पर देखने को मिलने वाली। अब बात करते हैं अनटू स्कोर की। अनटू स्कोर भी यहाँ पर हमने जो है निकाला हुआ है तो उसकी भी यहाँ पर बात ज़रूर से करेंगे। तो अनटू स्कोर यहाँ पर नॉर्मल से दिखाया मेरे को, कैजुअल सा हो सकता है। उस टाइम पे मैंने स्टार्ट ही किया था फ़ोन को तो मैंने टेस्ट कर लिया था। तो ये मैंने लास्ट में टेस्ट किया है दोनों गीक बेंच और सी पी यू थ्रोटल, और ये मैंने पहले ही टेस्ट कर लिया था, मतलब गेमिंग जिस कल गेमिंग कर रहा था उससे पहले ही टेस्ट कर लिया था इंस्टॉल करने के बाद तुरंत। तो ये आप कह सकते हो कि हाँ भाई ये थोड़ी दिक्कत हो सकती है यहाँ पर। अब इसको फ्लैश कैसे करना है, काफ़ी ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है यार। आपको बस यहाँ पर क्या करना है, या तो आप मेमोरी कार्ड ले लीजिए या फिर इंटरनल में रख लीजिए, कहीं भी रख लीजिए, ठीक है। मैं यहाँ पर ये ओ टी जी का सहारा ले रहा हूँ, अपनी पेन ड्राइव, ये मेरी टाइप सी वाली पेन ड्राइव है, मैं इसका सहारा लूँगा यहाँ पर फ्लैश करने के लिए। आपने क्या करना है, वैसे मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी है गाइस, तो फ्लैशिंग की तरफ यहाँ पर चलना बनता है। तो फ्लैशिंग करने के लिए सिंपली आपने क्या करना है, यहाँ पर टी डब्ल्यू आर पी की तरफ जाना है। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पर T W R P use कर रहा हूँ, आप कोई दूसरी भी यहाँ पर जो है यूज़ कर सकते हो। और मैं यहाँ पर सिर्फ दिखाऊंगा आपको, मैं करके पूरा प्रॉपरली यहाँ पर बता दूंगा कि आपको किस तरीके से करना है। तो यहाँ पर मैं इंसर्ट कर लेता हूँ, मैं भूल गया था, अब पता नहीं आएगा कि नहीं स्टोरेज। तो ये टी डब्ल्यू आर पी का मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Latest T W R P आई है अभी और काफ़ी अच्छी टी डब्ल्यू आर पी आई है। इसके अंदर इंटरनल भी जो है आपको अनलॉक देखने को मिल रहा है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना। तो अब स्टॉक में हो चाहे कहीं पे भी हो, आपको इंटरनल भी अनलॉक देखने को मिल जाएगी चीज़ें, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरफ, ठीक है। I guess मैंने अपनी एस डी कार्ड में रखी थी यार फाइल, ये रही देखो, ये रही, ठीक है। आपने क्या करना है दोस्तों, आपने सिंपली क्या करना है, यहाँ पर वाइप के अंदर जाना है, यहाँ पर फॉर्मेट डेटा पे येस टाइप करना है और ओके कर देना है। ओके कर दिया, उसके बाद आपने बैक करना है, इंस्टॉल पे जाना है, यहाँ पर और कुछ नहीं करना आपने, बस सिंपल है ये बहुत, ठीक है। उसके बाद आपने ये जैसे ये वाली जो फाइल है इसको यहाँ पर फ्लैश कर देना, कुछ इस तरीके से स्वाइप टू फ्लैश कर देना, छोड़ देना, ठीक है। तो फ्लैश कर दोगे यहाँ पर कंप्लीट होगा। उसके बाद वापस जाना, एक बार फिर से जो है फॉर्मेट कर लेना डाटा, और यहाँ पर येस कर ऑलरेडी लिखा हुआ है तो यहाँ पर आपने बस टिक करना है। उसके बाद आपने रिबूट करना है और सिस्टम पर रिबूट कर लेना। अब इतना ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है और इसकी मदद से जो आप काफ़ी ईजिली जो है इंस्टॉल कर पाएंगे अपने डिवाइस के अंदर इस रोम को। नीचे डिस्क्रिप्शन में इस रोम का आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। I hope आपको वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा, पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर सकते हो। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। Bye bye.